हेलो एवरीवन, मेरा नाम है RENU KAUSHIK। तो गाइस कैसे हैं आप सब? I hope guys आप सब बहुत अच्छे होंगे और आप सभी की प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी। आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है गाइस वो है हमारा आईटीआर रिटर्न के जो फॉर्म होते हैं ना, I T R one, I T R two, I T R three, ये जो फॉर्म होते हैं हम सभी जानते हैं इनके बारे में, जो हम पढ़े हैं सहज और सुगम, ठीक है, मेनली तो यही होते हैं, लेकिन बाकी भी मैंने इस जो स्लाइड के अंदर शामिल किए हैं क्योंकि क्वेश्चन में किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है और ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए फोकस कीजिएगा पूरे पूरे टॉपिक पर। सबसे एक नोट बना लीजिएगा अगर हो सके तो, ठीक है। सबसे पहले हम बात करेंगे आई टी आर वन। जो I T R one form है वो किसके लिए है, उसका नाम क्या है, सबसे पहले तो याद रखना है आपका, उसका नाम है सहज, ठीक है। आई टी आर वन जो है वो किसके लिए है मेनली? आई टी आर वन जो है वो इंडिविजुअल के लिए, कोई भी इंडिविजुअल जो है इस फॉर्म को भर सकता है। कौन भरेगा? जिसकी इनकम अप टू फिफ्टी लाख है। वो इनकम आपको कहाँ से आ रही है? किसी भी सैलरी, आप किसी भी पेंशन से, किसी भी वन हाउस प्रॉपर्टी से, ठीक है। कोई वो इनकम आपको मिल रही है किसी अदर सोर्सेज से, लेकिन उसके अंदर winning from lottery and income from race horses को शामिल नहीं किया जाएगा। क्लियर गाइस? उसके बाद हम बात करते हैं आई टी आर वन के अंदर कि आई टी आर वन कौन फाइल नहीं कर सकता। आपसे ही पूछा जा सकता है, आपको ये तो पता है कि जिसकी इनकम फिफ्टी लाख तक है, ठीक है, जिसकी agriculture income up to five thousand है, ठीक है, सैलरी या पेंशन से किसी इंडिविजुअल को कोई भी इनकम हो रही है, आपको ये तो पता चल गया कि इन कौन फाइल कर सकता है या किसको जो वो कौन, अ, आई टी आर वन जो है उसका फॉर्म भर सकता है, लेकिन कौन नहीं भर सकता आपको ये भी पता होना चाहिए। सबसे पहले तो वो जिसकी इनकम अबव फिफ्टी लाख है। दूसरी बात, कोई भी इंडिविजुअल अगर वो किसी कंपनी का डायरेक्टर है और वो अनलिस्टेड इक्विटी शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करता है, ठीक है, कोई भी रेजिडेंट, दो पर्सन याद रखने हैं आपको, अगर आपको दे दिया जाए याद रखिएगा दो नाम, आर एन ओ आर और आपका क्या है नॉन रेजिडेंट, ये आई टी आर वन जो है वो उसका फॉर्म नहीं भर सकते, ठीक है, I T R one file नहीं कर सकते हैं ये लोग, ठीक है। उसके बाद कोई भी पर्सन जिसको, जिसकी more than one house property है, lottery, race horses, legal gambling, taxable capital income, capital gain है आपका शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म, और कोई भी अगर एग्रीकल्चर इनकम उसकी एक्सीड है five thousand, up to five thousand है तो, तो आप आई टी आर वन जो है वो file, I T R one जो है फॉर्म कर, भर सकते हो, अदरवाइज आप जो है वो आई टी आर वन के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। क्लियर गाइस? उसके बाद हम बात करते हैं आई टी आर टू, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आई टी आर टू भी। देखिए आपको अगर आई टी आर वन समझ में आ गया है तो याद रखिएगा कोई भी इंडिविजुअल, पहली बात तो कोई भी H U F, I T R one अब कौन अप्लाई कर सकता था? सिर्फ और सिर्फ कोई भी इंडिविजुअल। लेकिन I T R two I T individual और एच यू एफ दोनों के लिए है। लेकिन अगर कोई भी इनकम आपको सैलरी या पेंशन से हो रही है, कोई भी इनकम आपको हाउस प्रॉपर्टी से हो रही है, कैपिटल गेन से हो रही है, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज से हो रही है, लेकिन याद रखिएगा अगर पीजीबीपी का नाम हो और आपसे पूछा जाए, आपको आई टी आर टू के अंदर पीजीबीपी दे रखा हो, तो याद रखिएगा पीजीबीपी यहाँ पर नहीं आता है। कोई भी इनकम अदर देन पीजीबीपी है तो वो आई टी आर फॉर्म टू के अंदर आएगी, और अगर वो पीजीबीपी उसके अंदर शामिल है तो याद रखिएगा उस स्टेटमेंट को वहीं कट कर दीजिएगा, ठीक है। कोई भी फॉरेन एसेट्स या फॉरेन इनकम आ रही है, कोई भी agriculture income more than five thousand है, और R O R N O R और एन आर जो आपने I T R one के अंदर एक्सक्लूड किया था, वो I T R to के अंदर शामिल है, याद रखिएगा। आपको इसे ऐसे याद रखना है, ठीक है? आपने याद रखा क्या क्या? सबसे पहली बात तो कि पीजीबीपी यहाँ पर नहीं आएगा, बाकी सारे हेड यहाँ पर आएँगे, ठीक है? उसके बाद आपको याद रखना है कि agriculture income more than five thousand को I T R to के अंदर शामिल किया गया है। रेजिडेंट नॉट ऑर्डिनरी रेजिडेंट और नॉन रेजिडेंट दोनों को शामिल किया गया है, ठीक है? उसके बाद हम बात करते हैं I T R to के अंदर एक और है। I T R one में हमने देखा था कोई भी डायरेक्टर अगर किसी कंपनी का है, ठीक है, और कोई भी इंडिविजुअल जो इन्वेस्ट करता है अनलिस्टेड इक्विटी शेयर्स में, हमने I T R one के अंदर उसको एक्सक्लूड किया था, लेकिन I T R to के अंदर उसको इंक्लूड किया जाएगा, ठीक है। और कौन नहीं फाइल कर सकता है I T R to को, वो फाइल नहीं कर सकता है कोई भी इंडिविजुअल या कोई भी एच यू एफ अगर वो पी जी बी पी के अंदर शामिल है, पहली बात तो। दूसरा, अगर कोई भी इंडिविजुअल एलिजिबल है I T R one अगर कोई भी फाइल कर रहा है कोई भी इंडिविजुअल, तो वो I T R two file नहीं कर सकता है। क्लियर गाइस? I hope आपको क्लियर हुआ होगा ये भी। बात करते हैं I T R three की, बहुत ईजी है I T R three. देखिए, हमने I T R to में एक टर्म को एक्सक्लूड किया था पी जी बी पी, तो याद रखिएगा I T R three में I T R three applicable होगी किसी भी इंडिविजुअल पर, किसी भी एच यू एफ पर, ठीक है, जिसको इनकम कहाँ से मिल रही है, जिसको इनकम मिल रही है profit and gain from business and profession. इसका मतलब है यहाँ पर पी जी बी पी से होने वाली इनकम को शामिल किया गया है किसके अंदर, I T R three के अंदर। क्लियर, ठीक है। और अगर मान लीजिए कोई भी बिजनेस या कोई भी प्रोफेशन जिसके अंदर आप टैक्स ऑडिट भी कर रहे हैं और नॉन टैक्स ऑडिट दोनों केसेस को शामिल किया जा रहा है। दूसरा, अगर आपको इनकम कहाँ से मिल रही है, हाउस प्रॉपर्टी से भी, सैलरी से भी, कैपिटल गेन से भी और इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज से भी। कहने का मतलब है पांचों हेड को यहाँ पर शामिल किया गया है और टैक्स ऑडिट और नॉन टैक्स ऑडिट दोनों केसेस को यहाँ पर शामिल किया गया है I T R three के अंदर। क्लियर। उसके बाद हम बात करते हैं I T R four की, जो बहुत इंपॉर्टेंट है और जहाँ से क्वेश्चन आते हैं। I T R one पे बहुत फोकस करना है आपको, I T R four पे बहुत फोकस करना है, क्योंकि क्वेश्चंस यहीं से आते हैं मेनली। आपसे पूछा जाएगा कौन सी टर्म, कौन सी जो है वो स्टेटमेंट इंक्लूड की जाती है, कौन सी स्टेटमेंट इंक्लूड नहीं की जाती है। I T R four क्या कहता है, सबसे पहले आपको याद रखना है I T R four individual के लिए है, एच यू एफ के लिए है और पार्टनरशिप फर्म के लिए है। अब आपको ये याद रखना है कौन कौन सी चीज़ें इंक्लूड की जा रही हैं, कौन कौन सी चीज़ें एक्सक्लूड की जा रही हैं। कोई भी बिजनेस इनकम अगर किसी भी इंडिविजुअल को, किसी भी एच यू एफ को, किसी भी पार्टनरशिप फर्म को, section 44 A D, section 44 A E और सेक्शन 44 ए डी ए, अब आपको याद रखना है ये तीनों सेक्शन हैं किसके लिए। 44 ए डी है आपका कौन सा, प्रिजम्पटिव इनकम का। 44 ए ई आपका किसके लिए है, ये है आपका कोई भी बिजनेस इनकम अगर आपको हो रही है प्लेइंग, लीजिंग और हायरिंग गुड्स कैरेज से। अगर 44 ए डी आपको कोई भी प्रोफेशनल इनकम हो रही है, ये तीन सेक्शन आपको याद रखने हैं। इनसे होने वाली कोई भी इनकम आपकी I T R four आप अप्लाई कर सकते हो। कोई भी सैलरी या पेंशन से होने वाली इनकम कब कितने तक है, अप टू 50 लाख। कोई भी इनकम हो रही है आपको हाउस प्रॉपर्टी से, वन हाउस प्रॉपर्टी से अप टू फिफ्टी लाख ठीक है? लेकिन आप एक्सक्लूड करेंगे कैरी फॉरवर्ड केसेस को। दूसरा, कोई भी इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज अगर आपको इनकम इनकम आ रही है, लेकिन वो भी कितनी? अप टू फिफ्टी लाख आपने देखा, सभी के अंदर कितना है? अप टू फिफ्टी लाख है, लेकिन इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में आपको एक्सक्लूड करना होगा winning from lottery and income from horse races ठीक है? I hope guys आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। I T R four बहुत इंपॉर्टेंट है। याद रखिएगा कोई भी इंडिविजुअल एच यू एफ पार्टनरशिप तीन आपको सेक्शन याद रखने हैं fifty lakh fifty lakh fifty lakh आपको तीनों में याद रखना है, लेकिन याद रखना है सैलरी से हाउस प्रॉपर्टी से और इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज से, ठीक है? उसके बाद हम बात करते हैं I T R five six and seven आपको सिर्फ और सिर्फ इनका नाम याद रखना है। फाइव किसके लिए है सिक्स किसके लिए सेवन किसके लिए? सबसे पहला I T R five किसके लिए है? अगर आपसे पूछा जाए कि L L P limited liability partnership association of person और बी ओ आई इनके लिए या artificial of judicial person business trust investment fund इनके लिए हम कौन सी I T R file करते हैं? तो याद रखना I T R five उसके बाद आपसे पूछा जाए कोई भी कंपनी जो कि अदर देन उन कंपनी के जो कि क्लेम करती हैं under exemption under exemption section कौन सा? इलेवन अब आपको याद रखना है एग्जेम्पशन अंडर सेक्शन इलेवन के अंदर वो कंपनीज आती हैं जो चैरिटेबल या रिलीजियस पर्पस के लिए काम करती हैं। तो उनके अलावा जितनी भी कंपनीज हैं उनको I T R six file कर सकती हैं वो, ठीक है? उसके बाद I T R seven किसके लिए है? I T R seven उन कंपनीज के लिए है जो तीन तीन से चार सेक्शन के अंदर आएंगी, one thirty nine four A, one thirty nine four B, one thirty nine four C और one thirty nine four D. Clear हुआ गाइस? I T R five कोई भी limited liability partnership, association of person, body of individual, artificial judiciary person, business trust, investment fund. I T R six उन कंपनीज के लिए जो कि चैरिटेबल और रिलीजियस पर्पस का काम नहीं करती हैं। I T R seven जो one thirty nine four A, one thirty nine four B, one thirty nine four C और one thirty nine four D के अंदर आती हैं। I hope guys आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। रटने वाली चीज़ें नहीं है, अगर थोड़ा से भी ज़रा सा भी लॉजिक आपने लगाया ना, अगर आपने स्टेटमेंट एक बार भी अपनी नज़रों से निकाल ली, सारी की सारी स्टेटमेंट आपने सारी की सारी एक बार ये देख ली, तो आपके दिमाग में रहेगा कि हमने ये एक बार कहीं ना कहीं देखा है और ये इसके अंदर आएगा और ये चीज़ इसके अंदर नहीं आएगी, ठीक है। क्वेश्चन जो है वो बहुत ही ईजी पूछा गया था, फिर भी मैं बता दूं आपको कि क्वेश्चन था कि सुगम किसको कहा जाता है, कौन सी I T R है जिसको सुगम कहा जाता है। हमें पता है I T R one हमारी सहज है, I T R to जो है वो हमारी कौन सी थी जिसके अंदर अदर देन पीजीबीपी था। I T R three हमारी कौन सी थी जिसके अंदर पांचों के पांचों हेड थे और पीजीबीपी था। I T R four हमारी कौन सी थी जिसको हम क्या कहते हैं, सुगम कहते हैं। और I T R six हमें पता है कौन सी है, अगर आपको पता है तो बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि I T R six किसके लिए थी, ठीक है। I hope guys आपको ये पूरा का पूरा चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। Thank you so much guys.